नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की इस वीडियो में अपन दो इलेक्ट्रिक स्कूटर का कंपैरिजन करने वाले हैं जो मोस्ट अवेटेड इलेक्ट्रिक स्कूटर है। आपको पता ही होगा टीवीएस के बारे में, tvs iQube की काफ़ी ज़्यादा चर्चा चल रही है और इंडिया की टॉप सेकंड कंपनी ये बन गई है। और वहीं बात करें दूसरे इलेक्ट्रिक स्कूटर की तो ओला ओला का आपको पता ही होगा इंडिया की नंबर वन कंपनी ये बनी हुई है और सबसे ज़्यादा सेलिंग के मामले में अभी तक इलेक्ट्रिक स्कूटर ओला इलेक्ट्रिक बना हुआ है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन दोनों का कंपैरिजन करने वाले हैं और टीवीएस सीधा ओला को यहाँ पर टक्कर देता नजर आ रहा है, इसलिए अपन इस वीडियो में बात करेंगे ओला वर्सेस tvs iQube। यहाँ पर टीवीएस मोटर कंपनी भारतीय बाजार में अपना tvs iQube को लॉन्च कर दिया है और बिल्कुल नए अवतार में फिर से लॉन्च करने वाली है। 2022 की माने iQube की तो इलेक्ट्रिक स्कूटर में अब कई नए फीचर्स और बढ़ोतरी पैक देखने को मिलते थे, लेकिन अब दोस्तों जो 2023 आ गया है और इसमें आपको ड्राइविंग रेंज भी ज़्यादा देखने को मिलेगी और काफ़ी ज़्यादा फीचर्स आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो tvs iQube भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। अगर आप ओला को पसंद नहीं करते और अच्छा ब्रांड चाहते हैं तो आप टीवीएस पर जा सकते हैं। वहीं बात करें टीवीएस के iQube की इलेक्ट्रिक स्कूटर भारतीय बाजार में olas1 को बहुत ज़्यादा कड़ी टक्कर दे रहा है और आज की इस वीडियो में अपन दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर के फीचर और कीमत के बारे में बात करेंगे। वहीं tvs iQube के फीचर्स के बारे में बात करें तो टीवीएस के नए इलेक्ट्रिक स्कूटर में मिलने वाले फीचर्स की बात करें तो इसमें कई फीचर अपडेट किए गए हैं, जिसमें अब पाँच इंच का आपको फुल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखा जाएगा। उसके बाद अपन बात करें जबकि इसके दोस्तों एस वेरिएंट में आपको सात इंच की बड़ी स्क्रीन देखने को मिलती है और इसके अलावा जो एस सी वेरिएंट आता है उसमें भी आपको सात इंच के साथ बहुत नए नए फीचर्स देखने को मिलते हैं। वहीं टीवीएस का एस सी वेरिएंट आता है वो बत्तीस लीटर के बड़े स्टोरेज के साथ आता है और टीवीएस के नए वेरिएंट में आपको सत्रह लीटर के स्टोरेज भी दिया गया है। इसके अलावा अब tvs iQube में आपको एंटी थेफ्ट अलर्ट देखने को मिलता है, क्रैश अलर्ट देखने को मिलता है और लाइव व्हीकल ट्रैकिंग का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है। उसके बाद आपको सर्विस अलर्ट देखने को मिल जाएगा, इनकमिंग कॉल मैसेज अलर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, नेविगेशन आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी और लास्ट पार्किंग की गई लोकेशन भी आपको पता चल जाएगी। यानी कि आप मार्केट में कहीं आपने स्कूटर खड़ा कर दिया और भूल गए हो कि मैंने मार्केट कहाँ खड़ा किया, तो आपकी पार्किंग की लोकेशन भी आप देख सकते हो। और कार्बन फुटप्रिंट ट्रैकर भी आपको देखने को मिल जाता है और काफ़ी अच्छे अच्छे एडवांस फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। उसमें आपको एक फीचर मिलता है अमेज एलेक्सा सपोर्ट, जो भी काफ़ी अच्छा फीचर आपको यहाँ पर मिल जाता है। वहीं अपन olas1 के फीचर के बारे में बात करें तो olas1 में मिलने वाले फीचर्स की अपन बात करें तो इसमें फुल आपको एलईडी लाइटिंग पैकेज दिया गया है, नेविगेशन के साथ आपको सात इंच का फुल टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलता है। वहीं जो डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है वो तीन जीबी रैम के साथ ऑक्टा कोर प्रोसेसर द्वारा संचालित मिलता है और वाईफाई आपको देखने को मिल जाता है, उसी में आपको ब्लूटूथ मिल जाता है और फोर जी कनेक्टिविटी को सपोर्ट भी आपको इसमें देखने को मिलता है। इसके अलावा olas1 Pro में आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाता है, वॉइस असिस्ट आपको देखने को मिल जाता है और हिल होल्ड असिस्ट जैसा फीचर आपको देखने को मिलता है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पर माना जाता है और दोस्तों बहुत काम का फीचर भी ये है। वहीं अपन ड्राइविंग रेंज की बात करें तो tvs iQube company में 5.1 किलोवाट का बैटरी पैक दिया गया है, जो एक बार फुल चार्ज होने पर 145 किलोमीटर की आपको रेंज देता है। इसके अलावा olas1 में कंपनी ने आपको 3.97 किलोवाट बैटरी पैक दिया है, जो एक बार फुल चार्ज होने पर एक किलोमीटर की रेंज ऑफर करता है। अब अपन बात करते हैं कीमत में कितना अंतर है, तो TVS iQube इलेक्ट्रिक स्कूटर को कंपनी ने तीन वेरिएंट में लॉन्च किया है। फर्स्ट TVS iQube, second की बात करें तो iQube S और थर्ड की बात करें तो iQube ST में पेश किया गया है। TVS iQube की शुरुआती कीमत 98,000 रखी गई है। उसके बाद TVS iQube S की कीमत की बात करें तो एक लाख आठ हज़ार रुपये रखी गई है और ST की वेरिएंट के बारे में अभी दोस्तों यहाँ पर कोई जानकारी नहीं है कि इसकी रेट कितनी है, लेकिन ये थोड़ी एक लाख आठ हज़ार से ऊपर ही होगी क्योंकि इसमें फीचर थोड़े एडवांस दिए गए।
वही।
अपन प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखें तो जो ओला S1 आता है और जो अब नया ST variant launch हो रहा है उसकी कीमत लगभग बराबर रहेगी। TVS iQube की थोड़ी सी कम रह सकती है। तो दोस्तों फीचर के हिसाब से मैंने आपको बता दिया है कौन सा बेस्ट है। अब आप डिसाइड कर लीजिए आपको किस टाइप के फीचर चाहिए, आपको जो जो फीचर चाहिए उस हिसाब से आप स्कूटर सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ब्रांड पर जाना है तो आप टीवीएस पर जा सकते हो और इस तरीके से आपका डाउट क्लियर कर सकते हो। आशा करता हूँ आपको कंपैरिजन समझ आ गया होगा और कंपैरिजन समझ नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और वहाँ रिप्लाई कर दीजिए और वहाँ मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।